जियो खान यूट्यूब चैनल पे और आज हम डिसकस करेंगे concept of residence time concept of steady state equilibrium source of salinity into the sea water और हम देखेंगे इसके साथ में comparison of solutes of sea water and the river water और आपको वीडियो के end में मिलेंगे 10 questions जो की इसी वीडियो लेक्चर के content से बनाएवे हैं along with we will discuss also the water reservoir on the surface so this is the oceanography lecture 7 आप start करते हैं इसमें देखो जो source of salinity in sea water majorly एक broader sense में बात करें तो जो source of sea water है वह है source of salt and sea water that is your river river क्या करती है आपकी variety of dissolved salts लेके आती है जिसकी concentration parts per million में होती है है parts per million का मतलब समझ गया होंगे counting of particular among one million ठीक है अब यहां पर क्यूशन यह होता है कि कितना salt dissolve करके लेके आ रही है और कैसे ठीक है तो यहां पर एक important सवाल बनके आता है वह है देखो जो river water होता है ना उसकी chemical वे जो river water रहे टेरेस्ट्रेट्र जो लेंड पार्ट आहां पर पने पास में रोक्स है जहां जहां रिवर वातर रोक्स के रजाट्र मेंगा केंट करेगा अब चैमिकल वेक्तिविटी ओफ वाटर रहा है और यहां पर यहां पर एक सिंपल सी है वह है स्टू प्लेस सी एक्वेस्ट यहां पर यह यह से रियक्ट करेगा और अब बनाते और यह जो है वह बहुत जादा इस्टेबल नहीं है तो यह अपनी एच्प्लेस आयन की स्पीसिस को बहुत एज़िली लूज कर देगा तो यह एस्टू स्योटरी विल ब्रेक डाउन इंट्टू एच्प्लेस प्लस एस्टी माइन इस एच्प्लेस अओ इस स्प्लेस एंदर वेरियस के टायन्स आना के तैन्स का मतलब समझेंगा ना पॉजिटिवली चार्जड आयन्स तो जो वेरियस केटाइन उनको रिप्लेस करेगा जैसे कि पोटेसियम सोडियम जो आपके मिनरल्स में पहले बाउंड थे उनको यह क्या करेगा रिप्लेस करेगा और पोटेसियम और सोडियम बागी के ऐसे ही रिवर वोटर के अंदर भी बहुत सारे सबस्टेंस होते हैं जिसके अंदर आइंस की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो डिजोल्ड इस्पीशीज है वह आपकी है कार्बोनिक और उसके बाद में सिलिका देन सलफेट देन क्लोराइड देन सोडियम देन मेगनिसियम नाइट्रेट आइं आउक्साइड आइरन अलुमिनियम तो यह आपका एक सॉल्यूट की कंसंट्रेशन देखने को मिल रहा होगा वह यह है कि यहां पर सबसे ज्यादा जो डिजोल्ड सोल्यूट है सिरीवर्वाटर की अंदर भगया आपका कार्बोनिक एस भाई कार्भोलिक ठीक है और जब आयेन्स को अपन एन और केटाइन्स के और सिक्वेंस की यह सीक्वेंस ओंद डेआ तो इस थोड़ेज सी द्याओ आपको केटाइन सी आपको कि रहें आई अभी कुछ बात अपन कमबेरिजन करेंगे और यहां से कुछ को क्या है देखो इस ट्रीम के अंदर के बात करें देड़ पार्ट पर मिलियन और दोन कंसेट्रेशन इन सी वोटर तो आपका बाइकार्बोनेट तो बाइकार्बोनेट की इतनी है और यहां पर यहां पर क्लोराइड की बहुत कम है लें सी वोटर के नायंन्टेंटाइनय तो हंदी एक प्रोक्षीमैटली और यहां पर त figureson है और गेटिंग इस डिफ्रेंस ओफ कंसेंट्रेशन आप सोल्यूट्स इंड रिवर वोटर एंड सी वोटर यह एक आपका फंडामेंटल के उसन को रेज करता है देख केमिकल एनलेसिस करते हैं तब यह क्यों से ना अब उससे पहले उसको डिल करने से पहले अप यह जो सारीजन है कि केमिकल वेजरिंग जैसे एक्जामपल के लिए मां आपको समझाता हों कि और्थोग्लेस की केमिकल वेदरिंग होगी तुछ से क्या बनेगा आपका कियो नाइट और शीलिका ठीक अब यह जो क्यों यह आपका क्या सस्पेंड़ पार्टिकल्स की फर्म में पोटेसियम और सिलिका मिलेगी सिलिसिक एसिड भी बोल सकते हैं आपने यह ठीक है तो अब यह जो रिवर वोटर है वो क्या करेगा सिलिका को तो एज डिजोल्ड सोल्ट की तरह ट्रांसपोर्ट करेगा और केवली नाइट को एज फाइन पार्टिकल्स की तरह सस्पेंडर र प्रेवली नाइट वगर है इसको क्या करेगा यह क्ले मिनरल की तरह इंट्रोड्यूस करेगा तो यह सिलिका जो होगी या पोटेसियम जो केटाइन से वह तो एज डिजोल्ड सब्स्टेंस इंट्रोड्यूस होंगे और जो क्ले मिनरल बिंद रहा है यह आपको एज़े फा वह वो ओशन फ्लोर पे एजे मड़ डिपोजिट हो जाएगा मड़ गया होता है क्ले एंड साइस पार्टिकल्स का एक मिस्टर होता है यह आप मेरों को कमेंट बोक्स में बता देना ठीक है चलिए यहां पर मां क्यूंब बोड़ रहा हों की इस फाइन सब्स्पेंड पार् पार्टिकल्स विच आर सस्पेंडेड इन ओशनी वाटर और एक्सक्लूडेड उनको अपन इंक्लूड नहीं कर रहते हैं वाइल दी केल्कुलेशन ओफ और डिटर्मिनेशन ओफ सेलेनेटी ठीक है तो यहां पर जो डिजॉल्ट सब्स्टेंस है वही क्या करेंगे दूखता है कि जैसे यह पहले एक एक्वेशन देख लो कि यहां से रियक्षन हुई पोटेसियम आयन है वह यहां से जन्रेट हुए यह आपका के ओलिनाइट बना और यह आपका डिजॉल्ट सिलिका में तो इसे डिजॉल्ट सब्स्टेंस की तरह इंट्रोडूस होगे के तो यह पार्टिकल्स की तरह इंट्रोडूस होगा तो यह आपके डिजॉल्ट फॉर्म में रहेंगे ठीक है और से लेटी को इंट्रोडूस करेंगे ऐसे ही यह तो सिरफ एक और्थोक्लेस का एक्जामपल है बहुत सारी मिनरल्स हैं आपके लेंड पार्ट पे जिनकी केमि इसको देख भी नहीं सकते दूसरा यह कि फ्रेस वोटर है उसका साल्टी टेस्ट भी नहीं आता है तो हमें पता कैसे चलेगा कि कि कितना डिजॉल्ट सोल्ट में इंट्रोडूस हो रहें पॉंट समुझ रहे हो ना कि सिंस्ट भी जानोट सी डिजॉल्ट सॉलेट सिन रीवर वोटर एंड दिफ्रेसोट डज नोट टेस्ट शॉल्टी देन अवी कें डिटर्माइन ठीप नॉच्ट वोटर रिवर वोटर तो इसका हूपन डिटर्माइन कैसे करते हैं वो एक यह सब्सक्रिप्ट मेरे को मिल नहीं रहा था इसलिए मैंने इसको लेंगे इसकी फॉर्म में लिख दिया है लेकिन लिखने का तरीका यह कि टू पॉइंट वावर 15 ग्राम्स ऑफ डिजोल्ड शोल्ट सार इंट्रोड्यूज्ड टू दी ओसेंस बाइदी रिवर्स ठीक अब तो आप बोलोगे सर ग्राम सी तो है लेकिन तेन की पावर 15 ग्राम्स आप इमेजन करके देखो यह कितनी बड़ी क्वांटिटी है ठीक है तो अपन कह सकते हैं एक नट सेल में कि सी वोटर सेलिनिटी का जो मेजर सोर्स है वह आपका क्या है रिवर वाटर ठीक है अब यहां कंदर ठीक हो करने के जबरत क्या है वाट इस फॉह पॉइंट यह है कि रीवर साब रेगुलर बेसिस पे ओसनिक वाटर के अंदर डिशौल्ट को इंट्रोर्दूस कर रही है ठीक है और दूसरा यह है कि रिवर वाटर के अंदर मउस्ट अबंडेंट जो सब्स्टेंस है य सबसे ज़्यादा होना चाहिए था क्लोराइड क्यों है यह एक फंडामेंटल क्यूशन है वो बनता है दूसरा यह है कि रीवर वोटर जो है वो रेगुलर बेसिस पर सोल्ट को इंट्रोड्यूस कर रहा है तो वाई वी आर नोट गेटिंग अप्रीशेबल इंक्रीमेंट इं एन रिवर वोटर के थूँ ओसेनिक वोटर में इंट्रोड्यूस हो रहे हैं तो वाई वी आर नोट गेटिंग हाईयर सेलिनेटी ओफ सी वोटर समझ में आ रहे हैं यह दो फंडामेंटल क्यूशन है पहला कि बावजूद भी ओसेनिक वोटर में ट्रेस एलिमेंट की तरह क कि क्यों है कि इसी समझ रहे हो ना इसको अपने को डिसक्स करना यहां से दो फंडामेंटल कंसेप्ट अपने को मिलेंगे एक होगा इस्टेडी स्टेट एक्कुलिबरियम दूसरा है रेजिडेंस टाइम यहां पे फिर से अपन कर सकते हैं कि यह यह टेबल आप रेफरेंस क है जहां से अपने को कंसेप्ट आप रेजिडेंस टाइम मिलेगा क्यों कि क्लोराइड आइन की कंसेंट्रेशन रिवर वाटर के अंदर 7.8 है और से वाटर के अंदर इतनी है और दूसरा की सेलिनिटी इंक्रीज को नियूरी मौर और लेस एवरेज सेलिनिटी है उसका कैसे पता चलता है वहाँ आपको बताता हूं और उसके पीछे जो रिजन है वहाँ पर आपने को कंसर्प मिलेगा स्टेडी स्टेट इकुलिब्रियम अब यह दोनों चीज कर लेते हैं देखो फोसिल रिकॉर्ड और सेडिमेंटरी रॉक्स का रिकॉर्ड है वह इं और सेडिमेंटरी रॉक्स यहां से एक इंपर्डेंट पॉइंट और मां बता रहा हूं कि ओल्डेस्ट फोसिल जो है वह भी आपका अप्रोक्सिमेटली 3.5 बिलियन यर्स ओल्ड है इस साल नेट में पुछा गया था कि ओल्डेस्ट फोसिल इस ओफ ठीक है तो वह मौर दे 3.4 बिलियन यर्स अब यहां पर क्यूशन क्या है कि लास्ट 1.5 बिलियन यर्स से यह तक जो इस्टडी हुई है उसमें यह देखा गया है कि देर इस स्लाइटली वेरियेशन और चेंज इन सी वोटर सेलेनिटी डिस्पाइट ओप देफेक्ट रेगुलर सप्लाइव डिज प्रेडिंग और यह जो लावा का लेटरल एक्रिशन और रहा है सरफेस पे वहां पर गेसे इंट्रोडूस हो रही है और गैसे जैसे वाटर के अंदर आएंगे ट्रेपों के डिजॉल हो जाएंगी और लोट एंपरेशर कंडिसेंस में सॉलिट में करनोट हो जाएंगे तो 5 billion year के आसपास है और जो ऑसनिक वोटर है वह अर्थ सर्फेस पे कब आया था एज लोग एस 3.4 billion year एक ठीक है तो इसको थोड़ा से ध्यान में रखना अब इस्टेडि स्टेटिक लियूरियम क्या बोलती है कि अगर एवरे सलिनिटी मॉर और लेस कॉंस्टेंट रहा है उतन ही आउट्पिट भी होगा मतलब दे इनपूट ओप दिजोल सोल्ट में भी एक्वल तो दी आउट्पूट ओप दी सॉल्ट विच इन फॉर्म और प्रेशन और प्रसिपिटेशन कुछ भी तरह से हो सकता है उसको भी अपन डिसक्स करेंगे लेकिन यहां पर क्यूशन यह ह है कि इनपूट और आउट्पूट के बीच में कोई बैलेंस जरूर होना चाहिए ठीक है और यह आपन बहुता है उसको आपन सोर्स बोलते हैं और जो आउट्पूट जा रहा है उसको पन सिंक बॉलेंगे तो अब अपन इनपूट और आउट्पूट की टम्स में बात नह हैंगे सॉर्स मेंस इनपूट ऑफ दी मटेरियल और सिंक मेंस रिमूवल ऑफ दी मटेरियल विच मेंस कि स्टडी स्टेट इक विलुवरियम का कंसेप्ट यह बोलता है कि रेट और सॉर्स इस अप्रोक्सिमेटली एक्वल टूदी रेट ओफ सिंक ठीक है समझ महां कि अब यहां पर सॉट्स मटेरियल जो है वह कहां से आ रहा होगा रिवर वटर के ठुट हा रहा है और आपका से चला जाएगा घ। रिमेनिंग पॉर्शन रहेगा वो क्या होगा इंडरी होता चला जाएगा डिजॉल सोल्स में और एक ताइम ऐसे आगा इसको पॉइंट है उसको एक्सिट कर जाएगा तो आपका सॉल्ट कंटेंट हो रिमूव हो जाएगा ठीक है दूसरा जियो केमिकल बायो केमिकल एक्टि रहा है वह आपके सिलिकन केल्शिंग को अप्टेक करते रहते हैं इसके अलावा इवर प्रोसेस और परिसिप्टेशन के वजए से आपका डिजॉल्ट्र वह भी रीमूव होता रहेता है जैसे आपका है लाइट जिप समस्दै रहेते हैं वीचमेंस दे रेट ओफ सौर्स और इस स्टेडी स्टेट एकलियूगरियम की वजए से ही ऑसेनिक वोटर की सेलिनिटी वो और और लेस कॉंस्टेंट रह रही है और 1.5 बिलियन इयर के टाइम पिरेड में बहुत कम चेंज आया है ठीक है यहां पर द्यान में रखना इस बात को अभी एक चोटी सी बात और निकल के आती है कि यह यह पूरा का पूरा एक टेबल बनाई है वीडियो पोस्ट करके आप भी सकते हैं इसको जैसे केमिकल कंपोनेंट क्लॉराइड है तो क्लॉराइड का सोर्स कौन है सोडियम है तो इसका सोर्स कौन है पोटेशियम का सोर्स कौन है के लिका फॉस्परस वगर के सोर्स कौन है तो आपके क्लॉराइड का जो मेजर सोर्स हो आपका रीवर इन फ्लक् है और यह सिंक्स कैसे होते है क्लोराइड हो है वह सिंग कैसे हो रहा है इसको और योटody भी बीृत है और ब्रेदा से भी होता है तो यह आपके यहां किन भूट अच्छे होते हैं और बहुत अbn किये भी जा चुके हैं तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान में रखना चलिए यहां पर नेक्स्ट पॉइंट आपन डिसक्स करेंगे वह है कि अपने को क्लेख करना अपकोसब्स करना ता ताक ही आपको आसानी से समझ में आ सके वह जो स्ब्सक्राइब प्राइब को हिसा झालता है और रसे अर्परइड कर घृप डि़्विट में ऊप्तर हुच तो एसे हैं पर वह एलिमेंट्स जो लिक्वीड में या फ्ल्यूड के अंदर रहे पड़े रहते हैं या वहां से हटते नहीं या सिंक नहीं होते हैं तो उसको अपन का ओलते हैं लॉंगर दी रेजिदेंस टाइम अब सिंपल सी बहुत अच्छे निमेरेगल भी आते हैं उसको अपन डिसकस करेंगे जब इसके क्यूशन सौल करेंगे ठीक है यहां पे कुछ आपके आयन से जिनका रेजिदेंस टाइम दिया हुआ है यहां पे क्लोराइड का जो अप्रोक्सिमेटली रेजिदेंस टाइम हो इन फाइन आइ कि यह तो वेल इस्टेबलेस्ट फैक्ट है कि सबसे ज़्यादा जो सॉल्यूट है जिसकी कंसेंट्रेशन वह आपके क्लोराइड यह ऐसा है क्योंकि इसका जो रेजिदेंस टाइम हो इंट्रूराइड होता चला जाएगा सिंकिंग होएगी नहीं जल्दी से सिंकिंग जल् फिर सोडियम का है देन लीथियम फिर स्ट्रोंसियम फिर पोटेशियम केल्सियम जिंक वगरे वगरे इस सारे आपको थोड़ा सा याद कर लेना है ठीक है रिवर वोटर के अंदर जो डिजोल सोल्ट है इसकी भी आपको सेक्वेंस यहाँ होने चाहिए यहां दोनों ही पॉ पॉर्शन मैंने बताया था कि जो मेजर कंस्टिट्यूएंट है उनका जो रेशियो है वह कॉंस्टेंट रहता है एर्रिस्पेक्टिव औफ लोकेशन एंड इर्रेस्पेक्टिव आप सलेनेटी जैसे सोडियम और पोटेसियम रेशियो लेंगे तो वह अप्रोक्सिमेटली हमेशा एक जैसा ही आएगा इसको बोलता है कौंस्टेंट प्रिंसिपल ऑफ कॉंस्टेंट प्रपोर्शन और यह किस बैसिस पे अपन एक्स्प्लेंट करते हैं और दूसरा यह है कि रेपिड कूलिंग होती रहती है अब कोलिंग होने के कई सारे तरीके हैं उसको अपन डि रेपिड कूलिंग होने की वज़े से जो सॉल्ट का डिस्ट्रिबिशन और वो थ्रू आउट दी ओशन और यूनिफॉर्म रहता है तो अगर आप से क्यूशन पूसराइग कि वाई वी आर गेटिंग यूनिफॉर्म ले डिस्ट्रिबुटेड सॉल्ट्स थू आउट दी लॉंग रेजिटेंस टाइम आप दी सॉल्ट्स ठीक है तो यह आपका मैन मैन है इसके आलावा अपन वाटर रिजब बाइर डिसक्स करेंगे वाटर रिजबॉर्म अपन का वोलते हैं कि नाधन हेमिस्पेयर में जो वाटर कवर हो 60 परसेंट के आसपास है और सदन हमिस्प लेना और वोल्यूम की टर्म्स में यह ओशनिक वोटर के अंदर जो टॉटल वोल्यूम वोटर रहे उसका 97.25 परसेंट डैट इस कंसेंट्रेट टू और इसके अलावा जो वोटर वोटर रिजबॉयर्स है और सबसे ज्यादा वोटर किसका है आइस मासे इसका है उसके अब यहां पर देख रहे होंगे तो वोल्यूम अब ग्राउंड वाटर इन लेक्स प्लस रिवर प्लस अट्मोस्फियर्स तो यह कुछ मोटा मोटी सा कंसेट है यहां पर डेटा भी दिया हुआ है कि वर्ल्ड ओशन का 97.2 परसेंट ग्लेसर के अंदर 2.15 परसेंट बागी क पढ़ लेना देख लेना ठीक है और यह किसन यूपीएसी के कमबाइंट जीरो साइंटिस्ट एक्जामिनेशन की प्रिलिम्स एक्जाम में भी आया था और सायद है रहा है तो यहां से क्यों सब्सक्राइब कम से कम नेट के एक्जाम में आज के लेक्टर से दो आपको मिले है और इसको मद्य नज़र रखते हुए हम इसको कंटिन्यू भी करेंगे ठीक है और यह सारे सारे आज के क्यूशन से पहला क्यूशन है कि भी साइन डिटुमाइंस दी केमिकल रेक्टिविटीविटी और यह साप बहुत आराम से कर लोगे अगर इस पूरे वीडियो लेक् सब्सक्राइब और प्लीज शेर जरूर करना और अच्छे से देखना इसको और और एक्जामिनेशन ठीक है तो आज के लिए इतना ही रखेंगे अपन